राजस्थान में तीसरी बार मोदी सरकार बनने जा रही है और वो भी प्रचंड बहुमत के साथ। एग्जिट पोल इन्हीं परिणामों में तब्दील हो पाएंगे, ये 4 जून को पता लग जाएगा। लेकिन एग्जिट पोल को लेकर भाजपा नेताओं की क्या प्रतिक्रिया और मेरे साथ कैबिनेट मंत्री Avinash Gehlot हैं, उनसे बात करते हैं। अविनाश जी, आपको भी चुनाव में बड़ी जिम्मेदारी थी, चूरू आपने संभाला, इसके अलावा न केवल राजस्थान बल्कि और भी स्टेटों में आपने सभाएं की। अब चूंकि हालांकि आप हम जब चर्चा करते थे तब भी आप लगातार 400 पार का नारा दे रहे थे और ये भी कह रहे थे कि हम बहुत प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में आएंगे। एग्जिट पोल भी लगभग उसी ओर इशारा कर रहे हैं, तो क्या यही परिणाम 4 को देखने को मिलेंगे?
देखिए, मैं निश्चित ही कह सकता हूं कि इस बार का जो चुनाव है पिछले 10 साल की नरेंद्र मोदी की सरकार के विकास के अध्याय के साथ में शुरू हुआ और आने वाले कई वर्षों तक भारत आगे कैसे बढ़ सके इसके साथ ही चुनाव परिणाम आएगा। 4 जून को निश्चित ही 400 पार का जो हमारा नारा था, ये बीजेपी का तो हो ही सकता है, एनडीए गठबंधन का हो सकता है, लेकिन कहीं न कहीं देश की जनता का नारा भी था। विपक्ष के पास में ना नेता है, ना नीयत है, ना नेतृत्व है, कुछ भी नहीं है विपक्ष के पास में। विपक्ष तो एक करारी हार झेलने के लिए तैयार है। 4 जून को राजस्थान की 25 सीटें हम लोग निश्चित ही जीतेंगे और एनडीए 400 पार का नारा जो है ये पूरा होगा। देश नरेंद्र मोदी के साथ में खड़ा है। देश चाहता है कि नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने, देश का नेतृत्व करें, विश्व में भारत का मान सम्मान गौरव बढ़े। तो ज्यादा कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है, देश मोदी के साथ में खड़ा, इसलिए 4 जून को प्रचंड बहुमत के साथ में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है।
अविनाश जी, एक अच्छी खबर आपको भी पता लग गया हो, अरुणाचल प्रदेश में आपकी सरकार बन गई है और अच्छे बहुमत के साथ बन गई है, ये बधाई हो आपको। लेकिन मैं अगर एग्जिट पोल की बात करूं तो आप क्या मानते हैं, क्योंकि विपक्ष लगातार ये कह रहा है कि जैसा अभी खड़गे का बयान आया कि 295 हम जीतेंगे, राहुल गांधी ने तो एग्जिट पोल पर ही सवाल खड़े कर दिए हैं।
देखिए, मैं मा-, मेरा मानना है कि एग्जिट पोल कहीं न कहीं जितने भी, अ, कल शाम को जब भी 5 बजे बाद एग्जिट पोल का, अ, सर्वे आप लोगों ने बताना शुरू किया तो एक भी ऐसा सर्वे नहीं है जिसमें एनडीए गठबंधन को 350 से कम सीटें बता रहा, सब के सब 350 से ऊपर बता रहे हैं। तो कहीं न कहीं ये जो रैंडमली आप लोगों ने सर्वे किया है कहीं न कहीं ट्रांसपेरेंसी के साथ हुआ, लेकिन मेरा इतना मानना है कि इससे भी बढ़कर हमारी सीटें आने वाली है। 131 साल पहले जिस कन्याकुमारी में प्रधानमंत्री मोदी जी ने कल 2 दिन का जो ध्यान तप किया है, 131 साल पहले, अ, स्वामी विवेकानंद जी ने भी वहां, अ, ऐसा ही तप किया था। उसके बाद में शिकागो में धर्म सभा में उन्होंने स्पीच दिया था। उसके बाद में देश में नया परिवर्तन हुआ था। और मैं सोचता हूं कि 131 साल बाद में वापस इतिहास है वो दोहराने के लिए बीजेपी खड़ी है, जहां नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में वैश्विक नेता है, विश्वसनीय नेता है, जिन्होंने विश्व के अंदर भारत का जो सम्मान बढ़ाया, गौरव बढ़ाया है। कहीं ना कहीं पूरे विश्व के जो देश हैं वो भारत की तरफ देखते हैं, मोदी जी की तरफ देखते हैं। ये उनका जो, अ, देश के 140 करोड़ लोगों के प्रति जो नजरिया है उनका, उसी के कारण मैं सोचता हूं कि 400 पार होगा।
और कहीं न कहीं एग्जिट पोल के बारे में जो विपक्षी दल कहता है, चाहे राहुल गांधी जी हो चाहे खड़गे साहब हो, खड़गे साहब ने दो सौ पंचानवे कहा, तो कहने के लिए बहुत कुछ है, वो कह सकते हैं, उनकी अपनी स्वतंत्रता है। लेकिन चार जून को, आज दो तारीख होगी, दो दिन बाद में, कल कल का दिन हमारे पास में है। ये वही लोग हैं जो चार तारीख को चार बजे के बाद में ईवीएम में गड़बड़ी थी, ये न्यूज वालों ने उसको मैनेज कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, ये सारी तमाम जो आरोप प्रत्यारोप है ये चार तारीख के बाद लगने वाले हैं। तो देश की जनता को पता है कि विपक्ष जो है वो मोदी जी के सामने कहीं खड़ा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। उनके पास मुद्दे नहीं है, उनके पास में कोई नेतृत्व भी नहीं है, उनके पास में राहुल गांधी जैसा एक आ, वो उनको विश्व स्तरीय नेता भी मानते हैं, लेकिन देश की एक सौ चालीस करोड़ जनता उनको स्वीकार नहीं करती है। उनकी हर एक लॉन्चिंग की जो स्कीम थी वो आज दिन तक फेल हुई है। मुझे लगता है दो दर्जन से ज्यादा बार उनको लॉन्च करने का प्रयास कांग्रेस द्वारा किया गया, लेकिन आखिर में वो सफल नहीं हो पा रहे क्योंकि देश मोदी जी के साथ में खड़ा है।
जी, आपको क्या लगता है, आपने मोदी के ध्यान का जिक्र किया है, ध्यान करने हो गए, इसको लेकर भी विपक्ष में निशाना साधा, यहाँ तक कि हाईकोर्ट पहुंचे, चुनाव आयोग में शिकायत की कि इसका प्रसारण करेंगे तो ये आचार संहिता का उल्लंघन होगा।
देखिए, नरेंद्र मोदी जी वो नेता हैं जो आ, कहने में नहीं करने में विश्वास करते हैं। शुद्ध रूप से उन्होंने हिंदुस्तान की संस्कृति को परिभाषित किया है और पिछले दस सालों में वास्तव में राष्ट्रवाद क्या होता है, विकास के मॉडल के आधार पर बात करें तो वो क्या होता है उन्होंने बताया है, हिंदुत्व क्या होता है वो उन्होंने बताया। हिंदुत्व का मतलब कतई ये नहीं रहा है कि हिंदू मुसलमान के बीच में दो समाज, जाति, वर्ग, व्यक्तियों के बीच में लड़ाई झगड़ा हो, कोई तनाव, ऐसी बात नहीं है। हिंदुत्व हमारी आत्मा है, हिंदुत्व हमारे पुरातन संस्कृति का हिस्सा है, हमारा आने वाला भविष्य भी है। हिंदुत्व है वसुधैव कुटुंबकम की भावना, हिंदुत्व है एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों के साथ सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास की बात जो नरेंद्र मोदी जी करते हैं। अलग अलग लोगों ने अपने अपने हिसाब से इसको परिभाषित किया है, लेकिन कतई मैं ये नहीं मानता हूं हिंदुत्व कोई गलत शब्द है। हिंदुत्व देश की आत्मा है, देश का भविष्य है, देश की आत्मा का केंद्र बिंदु है। इसलिए विपक्ष उनके बारे में कुछ भी कहे, लेकिन पूरा देश आज नरेंद्र मोदी की तरफ देखता है, नरेंद्र मोदी को आशा भरी नजर से देखता है कि नहीं, वो हमारे विश्व का नेतृत्व कर सकते हैं और वो कर भी रहे हैं आज की तारीख में। इसीलिए आज सब देश जो है वो उनकी तरफ उनके साथ खड़े हैं। विपक्ष के पास में कोई, मैंने पहले भी बता चुका हूं, विपक्ष के पास में ऐसा कोई मुद्दा भी नहीं है जो नरेंद्र मोदी को कटघरे में खड़ा कर सके। उनके पास में सिर्फ आलोचना करने का एक अधिकार जरूर है, वो संविधान में दिया और व्यक्ति कर सकता है, लेकिन देश की जनता सच के साथ में है, देश की जनता नरेंद्र मोदी जी के साथ में है।
जी, इस बार जो चुनाव हुआ वो विपक्ष ने एक नैरेटिव सेट करने का प्रयास किया, कितना सफल हुए वो चार जून को पता लगेगा। उन्होंने बेरोजगारी का मुद्दा उठाया, उन्होंने महंगाई का मुद्दा उठाया, उन्होंने कहा कि संविधान खतरे में है, ये उन्होंने नारा दिया और एक पूरे लगातार इस तरह का एक और साथ ही एक जातीय कहीं गोलबंदी करने का भी प्रयास उन्होंने स्थानीय मुद्दों के आधार पर या सीटवार करने का प्रयास किया। और ये चार पिलर के आधार पर उन्होंने कोशिश की कि वो मोदी को मात दें, बीजेपी को मात दें, लेकिन एग्जिट पोल भले ही इसका साथ देते हुए नजर नहीं आ रहे, तो क्या लगता है कौन से मुद्दे रहे चुनाव में जिनका असर मतदाता पर रहा?
देखिए, कांग्रेस और तमाम विपक्षी पार्टियों ने नरेंद्र मोदी जी को, एनडीए को, बीजेपी को हर कोने पे घेरने का प्रयास किया। ऐसे ऐसे मुद्दे लाए गए जिसकी कोई चुनाव में जरूरत नहीं थी। यहाँ 400 सीटें, लगभग साढ़े तीन सौ, चार सौ के बीच में पिछले 10 साल से भारतीय जनता पार्टी के पास में सीटें हैं। अगर हमें संविधान को बदलना था, आरक्षण खत्म करना था और कुछ ऐसे जो काम थे अगर करने थे तो पहले ही हम लोग कर चुके होते। हम लोग तो साढ़े तीन सौ प्लस ही थे 2014 से लेकर 2024 के बीच में। लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस को लगता है कि जनता के बीच में भ्रम फैलाकर हम लोग ये जीत जाएंगे। ये तो एक क्रिकेट का मैच है। अब अच्छी बॉलिंग करोगे, अच्छी बैटिंग करोगे, अच्छी फील्डिंग करोगे, तभी तो मैच जीत पाओगे आप। ये कांग्रेस के पास में है नहीं है। कांग्रेस उस टीम की सबसे वर्स्टम, इससे कंपटीशन की सबसे वर्स्टम टीम बन चुकी है। उसके पास ना बॉलर है, ना बैट्समैन है, ना फील्डर है। आसान सा कैच वो पकड़ नहीं पाते हैं, बैटिंग उनसे होती नहीं है, फील्डिंग में वो थक जाते हैं। तो मैं सोचता हूं कि ये जो कांग्रेस करारी हार की तरफ लौट रही है, कहीं ना कहीं उसको पचाने के लिए बहाने उनके पास में चाहिए। तो कभी हाँ ये सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, कभी वहां जाते हैं, कभी वहां जाते हैं, तो ये उनके पास में बचाव के तरीके जरूर हो सकते हैं। लेकिन ना न्यायिक व्यवस्था उनको स्वीकार कर पा रही है, ना देश की जनता स्वीकार कर पा रही है, ना कार्यपालिका विधायिका कोई उनको स्वीकार नहीं कर रही है। इतनी मजबूत स्थिति से आज इतनी मजबूर स्थिति में कांग्रेस आ गई है कि सोनिया गांधी जी को कहना पड़ रहा है कि मैं मेरे बेटे को आपको सौंपती हूँ। ऐसा कभी नहीं हुआ। अमेठी से उनको जनता ने भगाया, वायनाड से जनता ने भगाया, इस बार रायबरेली से उनको भगाया जा रहा है। सोनिया गांधी खुद चुनाव नहीं लड़ रही हैं, उनको पता है कि मेरी हार हो जाएगी। तो इतनी बड़ी पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष होकर, सुपर वुमन होकर के भी वो आज जनता का सामना नहीं कर पा रहे, क्योंकि उनकी तुष्टिकरण परिवारवाद की जो राजनीति का दुष्परिणाम था, उन्हीं को पतन करने के लिए वो उनके सामने खड़े हैं। तो कहीं ना कहीं 140 करोड़ लोगों के विश्वास की बात जीतना, सैकड़ों देशों का विश्वास जीतना, ये नरेंद्र मोदी जी के अंदर है। और मैं तो सोचता हूं नरेंद्र मोदी जी किसी भगवान से कम नहीं है, भगवान नहीं है लेकिन भगवान से कम नहीं, उनके साथ में लाखों करोड़ों लोगों की दुआएं हैं। और हम तो चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी जी जैसा व्यक्ति इस देश की सत्ता को संभाले, देश को नई दिशा दे, देश को एक नए उच्च स्तर पर पहुंचाए, जहां हम लोगों ने देखा है कि पिछले 11 से 5वीं बड़ी आर्थिक व्यवस्था हो गई, सैन्य शक्ति हमारी मजबूत हुई है, सैनिकों के साथ में हमने इतना अच्छा काम किया है, किसानों के साथ किया है, व्यापारी वर्ग के साथ किया, देश को आगे बढ़ाने के लिए काम किया। हमने हिंदू मुस्लिम के आधार पर कभी नहीं लड़ा। हमारे जो मैनिफेस्टो के जो विषय थे उनको हमने छोड़ा भी नहीं, चाहे हमारी सत्ता आई कि नहीं आई है, लेकिन हमने हमारे मैनिफेस्टो पर, हमने हमारे विचार के आधार पर चुनाव लड़ा, हम कायम हैं। 400 सीटें मिलने का मतलब ये नहीं कि संविधान बदला जाएगा। संविधान तो राजीव गांधी से लेकर इंदिरा गांधी से लेकर जवाहरलाल नेहरू के समय भी बदला गया, देश की आत्मा को कुचला गया, लोकतंत्र की हत्या की गई, 100 से ज्यादा बार चुनी हुई सरकारों को उन्होंने हटाया है कांग्रेस सरकार के समय, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ऐसा कभी नहीं किया। 10 सालों में कभी ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ। तो ये सारी बेफालतू की बातें चुनाव के अंदर पार्टियों की हार जीत लगी रहती है, लेकिन इससे लोकतंत्र मजबूत कैसे हो सकते हैं, उस दिशा में नरेंद्र मोदी जी और बीजेपी की सरकार काम कर रही है।
एक बड़ा मुद्दा भी इस समय देखने को मिला, आरक्षण का लेकर, आरक्षण को लेकर विपक्ष ने कहा कि आप एस सी एस टी का आरक्षण खत्म कर देंगे, लेकिन वहीं आपने भी बड़ा सवाल खड़ा किया कि कहीं ना कहीं आपने S C S T OBC आरक्षण मुस्लिम को दिया, इसको लेकर आपने कहा था समीक्षा भी कराएंगे, तो एक बड़ा मुद्दा बना चुनाव में।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी और एनडीए गठबंधन कभी इस बात के पक्ष में नहीं रहा कि आरक्षण खत्म होना चाहिए। आरक्षण सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक असमानता का प्रतीक है। उसको देखते हुए हमारे पूर्वजों ने, संविधान निर्माताओं ने ये व्यवस्था लागू करी थी। बीजेपी के किसी नेता ने आज दिन तक कभी ये नहीं कहा हम आरक्षण जो है खत्म करेंगे। एससी, एसटी, ओबीसी वर्ग का जो आरक्षण है वो लागू होना चाहिए। हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा है, गृह मंत्री अमित शाह जी ने कहा है, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा साहब ने कहा है, हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय भजनलाल जी ने कहा है, सीपी जोशी जी ने कहा, तमाम नेताओं ने यह कहा कि हम आरक्षण खत्म नहीं करेंगे। ये कांग्रेस का वो चेहरा है जो चाल चलन चरित्र के बारे में अगर बात करें तो वो उनका जनता के सामने लाना जरूरी था कि वो लोग हैं वाकई में वो इसके विरोधी हैं। हम लोगों ने तो उनके साथ में समान तरीके से व्यवहार किया, सबके साथ में आरक्षण लागू है, हमने कभी नहीं खत्म, वो रहेगा जब तक हम लोग हैं। ये मोदी जी ने बहुत स्पष्ट कर चुके हैं, इसके बारे में शायद अब कुछ बचता नहीं है। रही बात मुस्लिम समाज के आरक्षण की, हमारा संविधान इस बात के लिए बना है कि धर्म के आधार पर किसी को भी हम लोग आरक्षण नहीं दे सकते। अभी कुछ दिन पहले माननीय कलकत्ता उच्च न्यायालय ने एक फैसला दिया जहां वहां की स्थानीय सरकार ने, तृणमूल कांग्रेस की सरकार ने मुस्लिम समाज को धर्म के आधार पर आरक्षण दिया, उन्होंने उसको आरक्षण को खत्म कर दिया। अगर कहीं धार्मिक आधार पर किसी को आरक्षण दिया जाएगा तो संविधान इसकी इजाजत नहीं देता है। हमसे जब पूछा गया, जब वो कोलकाता हाईकोर्ट का फैसला था, हमसे पूछा गया, हमने यही कहा कि वास्तव में यह सही है कि संविधान के आधार पर अगर कोई चीजें मिलती है, प्रदान की जाती है तो वो ठीक है, लीगल भी रहती है, लेकिन संविधान को एक तरफ रख के अगर आप अपनी वोट बैंक की राजनीति के कारण समाज में भेद पैदा करने के लिए, दो वर्गों के बीच में दुश्मनी तनाव पैदा करने के लिए अगर आप ऐसा करेंगे तो ना समाज इसकी इजाजत देता है ना संविधान इसकी इजाजत देता है। अगर राजस्थान के अंदर भी संविधान को ताक में रखकर बिना किसी सर्वे के आधार पर, ओबीसी कमीशन की रिपोर्ट के आधार पर, उनके और जो भी जी फॉर्मेलिटीज होती है उनको औपचारिकता करने के बाद में अगर नहीं दिया गया होगा तो हम हमारे जो विभाग की तरफ से एक रिपोर्ट हम लोग अभी तैयार कर रहे हैं, तैयार करके माननीय मुख्यमंत्री तक पहुंचाएंगे और उसके बाद बैठकर जो भी निर्णय होगा, संविधान के अनुरूप जो भी काम होगा वो हम करेंगे।
थोड़ा राजस्थान का जिक्र कर लेते हैं। <clears throat> हैट्रिक का दावा आप कर रहे हैं, लेकिन एग्जिट पोल बता रहे हैं दो चार सीटों का नुकसान हो सकता है, कई तो पाँच से सात सीटों का नुकसान भी बता रहे हैं।
कोई भी सर्वे ये बता रहा है कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं बनने वाले, 350 प्लस सब जगह है और जो मोदी जी ने नारा दिया था, देश ने नारा दिया था 400 पार का, उसके आसपास हम लोग पहुंच रहे हैं। ये तीसरी बार ऐसा मौका मैं आज आपको कह रहा हूं कि राजस्थान की 25 की 25 सीटें हम लोग जीतने वाले हैं और बड़े मार्जिन से हम लोग जीतेंगे। कुछ सीटों पर हमारा मार्जिन पहले से कम हो सकता है, इस बात में कोई दोहराई नहीं है, मार्जिन कम हो सकता है, लेकिन 25 कमल के फूल खिलने से राजस्थान में कोई नहीं रोक सकता है। सर्वे भी तेईस तक तो बता ही रहे, एक दो सीटों का आप बता रहे हैं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं हमें राजस्थान की जनता पर भरोसा है कि वो 25 की 25 सीटों जो हमारे पिछले 100 दिन में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा जी ने काम किया है, नरेंद्र मोदी ने 10 साल में काम किया है, उसके आधार पर कहीं कोई गुंजाइश बचती नहीं कि हम लोग 25 से कम सीटें जीतने वाले। 25 की 25 सीटें प्रचंड बहुमत के साथ फिर से जीतेंगे। हैट्रिक राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी के सांसदों की लगने वाली।
ये थे Avinash Gehlot, जिनका दावा है कि राजस्थान में हैट्रिक लगेगी, एक बार फिर प्रचंड बहुमत के साथ एनडीए सत्ता में काबिज होगा। पीएम मोदी तीसरी बार पीएम बनने जा रहे हैं देश के। वीडियो जर्नलिस्ट दिनेश के साथ लाल सिंह फौजदार, sach bedhadak, जयपुर।